असलाम आलेकुम दोस्तों मैं हूँ असलाम आलम और आप देख रहे हैं गल्फ एक्सपोर्ट दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को एक सवाल नदर आ रहा होगा असलाम आलेकुम सर QVC Medical of India में नहीं होगा क्या बात सही है सर QVC Medical of Qatar में ही होगा आप लोगों ने कमेंट देख लिया इस भाई का पूशना है इसको किसी तरह मालम हुआ कि अब इंडिया में Qatar Visa Center में मेडिकल नहीं होगा बलके Qatar में मेडिकल होगा तो यह मुझसे कनफर्म करना चाहते हैं यह सवाल क्यों आया इसके बारे मैं आप लोगों को आगे बताने वा कि इंडिया में Qatar Visa Center में मेडिकल होगा या नहीं होगा तो इसके लिए हम Qatar Visa Center के वेबसाइट पर चलते हैं यहां पर मैं इसक्रीन पर आच चुका हूं लेप्टप के यहां पर मैं Qatar Visa Center लिखता हूं उसके बाद देखता हूं कि यहां पर हमने इंटरप्रेस किया और सब से बाद यहां पर हम देखते हैं कि क्या देखने को मिल रहा है तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि Qatar Visa Center इंडिया का वेबसाइट बिल्कुल ओपन हो चुका है और यहां पर आप लोगों को एक जो है नोटिफिकेशन स्क्रोल करता हुआ नजर आ रहा होगा इसमें जो है कोई भ Visa Center में Medical होगा या नहीं होगा ऐसा तो नहीं है कि इंडिया वालों का अब Qatar में ही Medical होगा तो इस तरक अगर आप लोगों ने भी कहीं पर अफवा सुना है तो यह बिल्कुल जूट है इसमें कोई भी सचाई नहीं है बलके इंडिया में जो गतर विजा सेंटर है वह अभी त बता है तो अक्सर बेशतर विजा के रिजेक्ट हो जाने के ही वज़से इस भाई को जो है ख्याल आया होगा या यह किस भाई को किसी दूसरी आदमी ने बताया होगा कि अब इंडिया वालों का Qatar Visa Center में Medical नहीं होगा तो दोस्तों इसमें कुछ भी सचाई नहीं है यहाँ प वहाँ पर भी आप लोगों को यह इसी तरह का नजर आएगा वहाँ पर भी Qatar Visa Center के बंद होने की कोई भी खबर नहीं आप लोगों को मिलेगी यहाँ पर मैं आप लोगों को अब नेपाल का जो है Qatar Visa Center यह इसका वीबसेट आप लोगों को देखाने वाला हो तो यहाँ पर इंडिया पाकिस्तान बंगलादेश स्री लंका फिलिपीन छे कंट्री में है तो छे कंट्री में भी अभी तक जो है एक्टिव है वहाँ पर बंद होने की कोई खबर नहीं है यहाँ पर मैं एक मुरताब फिलिपीन का भी ओपन करके देख लेता हूं तो दोस्तों इस वेब कोई गलत इंफरमेशन शियर नहो